हेलो एव्रिवान आज मैं बनाने वाली हूँ चिकन बर्गर नॉर्मल ब्रेर के साथ पहले हम चिकन पैटीज बनाएंगे चिकन कीमा में बारिक कटा हुआ हरा मिर्च बारिक कटा हुआ प्याज और बारिक कटा हुआ दनियापता डल के मिक्स कर लेंगे अब अपने टेस्ट की हिसाब से नमक डालेंगे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अब हम पैटीज को सेलो फ्रै करेंगे हट फ्रैंग पैन में सरसो का तेल डालेंगे चिकन कीमा को राइस फ्लोर से अच्छी तरह से कोट कर देंगे चिकन पैटी में सब तरप से राइस फ्लोर लग जाना चाहिए अब हम पैटीज को सेलो फ्रै करेंगे दो मिनट तक एक साइड से पकने देने के बाद धिरे धिरे टर्न करेंगे मीडियम आज पर बखाएंगे पैटीज दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो गया है अब हम उसको निकाल लेंगे चिकन पैटीज रेड़ी है अब हम बर्गर बनाएंगे मैंने नॉर्मल ब्रेट को राउंड शेप में कट कर लिया है ब्रेट को दोनों साइड से लाइट ब्राउन होने देंगे अब हम इसमें टॉपिंग्स डालेंगे आप अपने पसंद की जो भी चाहे टॉपिंग्स डाल सकते हैं आप चाहे तो इसमें लेटिस, कैबेज, कुछ भी डाल सकते हैं टोमयाटो स्लैस, तोमय तोमयाटो स्लाइट, पिक्सित रचोण, चिकन पैटो, चीर दोष्टो चीर ऑईन आद रेखिए, चीर डेखिए, और लास्त में ओनाइस। अब बिना मायोनीज के भी खा सकते हैं यह बिना मायोनीज के भी बहुत यमी लगता है अब इसको दिरे दिरे टर्न करेंगे बर्गर रेडी हो गया है अब हम इसको सर्फ करेंगे यह देखिए कितना यमी दिख रहा है यह सिर्फ देखने में यह नहीं खाने में भी बहुत यमी बना है अगर आपको मेरी डिश पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्यी सो माच